नमस्कार, capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। महात्मा गांधी की जयंती के मौके पर आज बिहार की राजनीति में एक नई सियासी पार्टी की एंट्री हो गई है। आज से बिहार में नई राजनीति की शुरुआत हो गई है। चुनावी रणनीतिकार Prashant Kishor, जिन्हें पीके नाम से जाना जाता है, उन्होंने आज ऑफिशियली बिहार में अपनी पार्टी जन सुराज का ऐलान किया। आज से Prashant Kishor पूर्ण तौर पर नेता बन गए हैं। उनके पास अपनी एक सियासी पार्टी हो गई है। अब तक दूसरी पार्टियों के लिए चुनावी रणनीति बनाने वाले Prashant Kishor अब अपनी पार्टी के लिए इलेक्शन स्ट्रैटेजी बनाएंगे। आज पार्टी की लॉन्चिंग के साथ ही Prashant Kishor ने कई बड़े फैसले भी लिए। पटना के वेटनरी कॉलेज मैदान में आयोजित कार्यक्रम के दौरान Prashant Kishor की ओर से ऐलान किया गया कि Jan Suraaj Party के बिहार प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष manoj bharti होंगे। तो वहीं इस मौके पर एक विशाल रैली को संबोधित करते हुए Prashant Kishor ने जय जय बिहार का नारा बुलंद कराया। किशोर ने कहा, आपकी आवाज इतनी बुलंद होनी चाहिए कि वो बंगाल, तमिलनाडु और दिल्ली तक जाए। ये आवाज वहां तक पहुंचे जहां हमारे बच्चों को बिहारी कहकर अत्याचार किया जाता है। तो बिहार में नई पार्टी की एंट्री क्या बढ़ाएगी तेजस्वी, चिराग और नीतीश की मुसीबत? आज इसी पे चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज ऑफिशियली Prashant Kishor ने अपनी पार्टी का ऐलान कर दिया, लेकिन वो अब तक दूसरी पार्टियों के लिए रणनीति बनाते थे, अब अपने लिए वो क्या रणनीति बनाएंगे?
धन्यवाद। देखिए, ऐसा है कि हर कोच अच्छा खिलाड़ी नहीं होता है और हर खिलाड़ी अच्छा कोच नहीं होता। वैसे उन्होंने पार्टी की शुरुआत की है तो बधाई है, but what a bad start. ये हिंदुस्तान की राजनीति में जहर घोलने वाला व्यक्ति है। मैं कोई उसका बहुत बड़ा एडमायरर नहीं हूं। कई सारे कारण हैं, कई सारे कारण हैं, क्योंकि ये इस व्यक्ति के ऊपर ये पाप है, ये कलंक है। किसने हिंदुस्तान की राजनीति में कार्यकर्ताओं को मार दिया, कार्यकर्ताओं की मौत। लीडर्स हमारे तो बौने हैं, उनको बढ़ा चढ़ा करके ऐसा कर दिया जाएगा वैसे। चुनावी स्ट्रेटजी, चुनाव स्ट्रेटजी नेता को बनाना चाहिए, चुनाव प्रचार का जिम्मा कार्यकर्ताओं को होना चाहिए। लेकिन ये बीजेपी वाले, ये कांग्रेस वाले, ये बीमारी सबको लगते लगते सबको लग गई। इसलिए आप देखिए, भारतीय जनता पार्टी को सबसे ज्यादा गाली देने वाले उसके बड़े कार्यकर्ता जो कार्यकर्ता 10 साल 15 साल से पार्टी के अंदर काम कर रहा है वही सबसे ज्यादा आज परेशान है। कांग्रेस पार्टी में तो कार्यकर्ता ही खत्म हो गया, कार्यकर्ता ही खत्म हो गया। तो खैर ये विषय कभी और। मैंने क्यों कहा कि it's a bad start, Bihar में कुछ नहीं होने वाला, बिलीव मी। और ये इवेंट मैनेजर नहीं होता, एक पॉलिटिशियन होता इन क्लासिक टर्म। इसको समाज के प्रति संवेदनाएं होती, बिहारियों के लिए इसे दर्द होता, तो आज पार्टी लॉन्च नहीं होती। क्यों? सत्रह सत्रह जिला बाढ़ में परेशान है। आज एक रेस्क्यू हेलीकॉप्टर भी डूब गया पानी में, लोग छतों पे दिन गुजार रहे हैं।
लेकिन वो 2 अक्टूबर से कनेक्ट कर रहे थे क्योंकि 2 अक्टूबर
मैं मैं वही, यही तो इवेंट है, यही तो इवेंट वाले होते हैं ना कि दो तारीख को तो इस तारीख को इस इवेंट को करेंगे, ये इवेंट ऐसे होगा। ये तो इवेंट बाज लोग, पॉलिटिशियन का काम थोड़ी है। समाज के प्रति जिसको दर्द होगा वो बोलेगा नहीं ये काम अभी नहीं करेंगे, ये काम अभी नहीं करेंगे। अभी तो सत्रह सत्रह जिले के जनता वो व्याकुल है, परेशान है, और बड़े शर्म के साथ कहना पड़ रहा है। मैं भी उसका कोई प्रशंसक नहीं हूं। पप्पू यादव के अलावा कोई उनकी सुध नहीं ले रहा। पप्पू यादव अकेला ऐसा व्यक्ति है जो उस पूरे कोसी रीजन जहां बाढ़ से लोग त्राहिमाम त्राहिमाम है, वो घूम घूम के बेचारा जो कुछ भी है वो कर रहा है, पैसे दे रहा है, कुछ कर रहा है, लोगों से बातचीत तो कर रहा है। ये तेजस्वी यादव यात्रा में निकले हुए हैं, इनको राजनीति चमकानी है। ये उपेंद्र कुशवाहा, ये बीजेपी वाले, ये तो सबसे नकारे हो गए बिहार के अंदर। तो that's why I said it was the wrong day. क्यों? लेकिन ये क्या है, ये इवेंट मैनेजर है, छह महीने पहले तय किया होगा, लेकिन इसने सोचा नहीं होगा कि उसमें बाढ़ वाड़ होगा। आप समझिए बात को। तुम कहते हो कि एक करोड़ लोगों से मैं मिला, दो साल मैं पद यात्रा किया, तो भाई जाकर के उसको देखोगे कि नहीं? पद यात्रा करने में तो बहुत सारे पदयात्री हैं, लेकिन जिन गांव में तुम गए वहां डूब रहा है लोग, वहां तो लोग गाली दे रहे होंगे कि चेहरा चमकाने के लिए पहुंच गया था, आज हमारा गांव डूब रहा है। ये वहां पर नेतागिरी कर रहा है, जय बिहार, डूब रहा है बिहार, उधर सत्रह जिला जो है पानी में सराबोर हो गया है, और ये तमाशा कर रहा है कि जय बिहार।
तो ये तो एक बात हुई। क्यों ऐसा कर रहा? मैं बताऊं, छह महीने पहले ही तय कर लिया था इसने कि दो अक्टूबर को करेंगे, तो वो उसके लिए क्यों? क्योंकि लोगों को तो पैसे देकर के लाना है। आज आप गाली दे रहे हो किसको? बीजेपी को, तो तेजस्वी यादव को, तो कांग्रेस पार्टी को, तो सारे लोगों को गाली दे रहे हो चिराग पासवान को छोड़ के। चिराग पासवान को छोड़ के सबको गालियां दे रहे हो आप। भाई ये बताओ कि इन्हीं पार्टियों से तुमने पैसे लेकर के काम किया ना। पैसा जब नीतीश कुमार से खा रहे थे, जब नीतीश कुमार के घर में रह रहे थे, जब सरकारी गाड़ी, सरकारी बंगला, जब माल आ रहा था, तब नीतीश कुमार सुशासन बाबू थे, है ना। जब ये मोदी का तुम प्रचार कर रहे थे तो मोदी महान थे, प्रचार कर रहे थे नहीं। You are not a campaigner, you are a hard campaigner. बिना माल खाए हुए, और क्यों टूटा नीतीश कुमार से? कि इनको तो पार्टी के अंदर पोजीशन भी दिया गया और पार्टी में पोजीशन भी ले लिया। आप कोई वहां पे आयोग बना था, उसका आपको चेयर भी दे दिया गया, और उसके बाद आपने जो है ना मैं कब कह दिया कि इतना बिल भी है चुनाव का। तो ये तो पुराने लोग हैं, नीतीश कुमार को लगा रे ये नेतागिरी भी करेंगे और बिल भी थमाएगा, ये कैसे चलेगा? उठा के बाहर फेंका गया। नीतीश कुमार ने तुमको मिलवाया। देखिए कैसे कैसे कहानी इसकी चली है। ये मोदी और शाह के लिए काम कर रहे थे, तो अमित शाह ने मिलवाया नीतीश कुमार से, तो उसको गाली देकर के आप नीतीश कुमार के साथ आ गए। नीतीश कुमार ने गलती कर दी, चुनाव जीतने के बाद राहुल गांधी से मिलवा दिया, वो नीतीश कुमार को छोड़ के राहुल गांधी के कांग्रेस के लिए भी काम किया है इसने। राहुल गांधी के लिए आपको चरपाई वाला जो एपिसोड याद होगा, हाँ, खटिया बिछा करके चर्चा होगी यूपी के अंदर, इसी का तो आइडिया था। यूपी के दो लड़के, ये इसी का तो आइडिया था। वहां बर्बाद किया, फिर कांग्रेस पार्टी में घूमते रहे और हाल हाल तक आप कांग्रेस पार्टी के दरवाजा पे नाक रगड़ रहे थे कि मुझे आप सारा कैंपेन का इंचार्ज बना दो, हमको राज्यसभा भेजो, जनरल सेक्रेटरी बनाओ, और मैं किसी को रिपोर्ट नहीं करूंगा पार्टी के अंदर एक्सेप्ट सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका वाड्रा, और बाकी ऑपरेशन जो है सब कुछ हमारे हाथ में दे दो। तो कांग्रेसी भी घाघ हैं और इनको कब चाहिए? और पैसा भी चाहिए, जो काम करूंगा उसके लिए पैसा भी चाहिए, राज्यसभा भी चाहिए, जनरल सेक्रेटरी भी चाहिए, और मैं पार्टी के नियमों से बंधा हुआ नहीं रहूंगा।
ये दूसरा केजरीवाल है।
अपनी पार्टी के लिए फंड कहाँ से लाएंगे?
कहां से लाएंगे? He is running the most costliest political dispensation. मैं आपको बस, आपने पैसे के बारे में बात कर दिया, मेरे पास तो इसके बारे में खजाना है। कम से कम जो बिहार के लोग बता रहे हैं, जो जानकारी आ रही है, बारह सौ के आसपास, बारह सौ इसने हायर्ड कार्यकर्ता रखा है केजरीवाल की तरह। ये पाप है। अभी बिहारियों को समझ में नहीं आएगा, अभी समझ में नहीं आएगा। जब पॉलिटिक्स आप कॉरपोरेट जगत की तरह चलाओगे, एक कंपनी की तरह चलाओगे। अभी देखिए बीजेपी वालों को भी समझ में नहीं आया है, कांग्रेस वाले को तो समझ में आया, कांग्रेस पार्टी बर्बाद हो गई। अभी बीजेपी को भी कुछ समय बाद समझ में आएगा कि कॉरपोरेट की तरह political party मत चलाओ, बर्बाद हो जाओगे। कार्यकर्ताओं को सिर पे बिठाओ, कार्यकर्ताओं के परण के चरण को धो, नहीं तो तुम्हारी नेतागिरी सबकी खत्म हो जाएगी।
जी।
ये तमाशा बंद होना चाहिए। और इसी तरह के वाहियात किस्म के लोगों के द्वारा ये बीमारी हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी को लगी है, पार्टी सिस्टम को लगी है। अब ये क्या कर रहे हैं, बारह सौ लोग जो बता रहे हैं कि भाई चालीस हजार रुपए के आसपास पैसे देता है, बारह सौ लोग चालीस हजार रुपए पर मंथ, जोड़िए कितना है, जोड़िए कितना है
पर मंथ पर head,
per head, per month per head. और ये बारह सौ लोग होटल में रुकते हैं। हम लोग बिहार गए थे, जिस होटल में हम लोग रुके हुए थे उस होटल के लोगों ने बताया कि चार लोग रुके हुए हैं, पीके के लोग, वो सर्वे कर रहे हैं, वो लोगों को ये कर रहे हैं। और छोटी सी जगह थी जमुई, छोटी सी जगह।
जमुई,
ये हर जगह वो होटल में रुकेंगे, उनका गाड़ी घोड़ा सब कुछ पांच करोड़ रुपए पर डे खर्च हो रहा है। कैलकुलेट कर लीजिए आप, पांच करोड़ रुपए पर डे कहां से आ रहा है? अब जहां से लेकर के आ रहा है और इसकी सरकार बन गई तो फिर तो वापस भी करेगा। मुफ्त में मिलता है पैसा किसी को, हाँ, या कहीं से पहले से लूट करके रखा हो, व्हाइट में तो दिखता नहीं इतना पैसा। यह सीधा सीधा सवाल है। और जब आप पैसे पे ही सब कुछ खड़ा करोगे तो पैसे पे ही सब कुछ चलेगा। आप लोगों को यह कह रहे हो वहां पे क्यों इतने लोग आ रहे हैं? इसने कह दिया है कि अजीबोगरीब घोषणा की है। उसने कहा है कि भाई आप चुनाव लड़ो, पैसा हम देंगे। तो आरजेडी वाले छोड़ छाड़ के भाग गया, उधर से दूसरे दूसरे जिसको जिसको चुनाव लड़ना है, जितने भी टायर्ड रिटायर्ड घिसे पिटे फूके हुए कारतूस हैं वो सब वहां पहुंच रहे हैं। I have no hope. मैं बहुत सारे आंदोलनों को देखा, पार्टिसिपेट भी किया हूं मैं।
जहां कहीं भी आंदोलन बिना विचारधारा के, political party बिना किसी विचारधारा के, भाई आपने पार्टी बना दी, कोई पूछेगा कि तुम्हारी पार्टी का संविधान कहां है? ये केजरीवाल की तरह, वो तो संविधान तो और फ्रॉड, संविधान संविधान सब लेकर के आया कि एक आदमी तीन साल के लिए, दो साल के लिए बनेगा, फिर वो रिपीट नहीं होगा, एक खानदान से एक आदमी होगा, सब इसने बदल दिया। तो ये Prashant Kishor की पार्टी है। It is a party of PK, by PK and for PK. मैं बाकी चीजों पर नहीं जाऊंगा क्योंकि अभी इसके बारे में, इसकी विचारधारा, इसके आइडियाज, इसके प्लान, ये कहना बड़ा आसान है। आप इस चीज को समझिए। आप जहां कहीं भी हो, राजनीति में इंटरेस्टेड हैं, सवाल उठाना बड़ा आसान काम होता है। वो घटिया किस्म के लीडर होते हैं जो प्रॉब्लम्स को, लोगों की परेशानी को, लोगों की दिक्कतों को, लोगों के घाव को कुरेदते हैं और उनके पास उन प्रॉब्लम्स का कोई जवाब नहीं होता। अभी देखिए क्या हुआ है, ये राहुल गांधी ये हर जगह जाकर के प्रॉब्लम ही गिना रहा है। भाई कोई सोल्यूशन है तुम्हारे पास? नहीं है। तो आप क्या करते हो? ये फ्री, वो फ्री, ये फ्री, वो। कर्नाटक की इकॉनमी बर्बाद हो गई, इतना डेवलप्ड स्टेट बर्बाद हो गया। हिमाचल जो फायदे में चलता था वो भी बर्बाद हो गया। तो ये जो भाई साहब हैं पीके, पीके से तो हमें कोई उम्मीद इसलिए भी नहीं है क्योंकि न सिर्फ इसने हिंदुस्तान की राजनीतिक पार्टियों को पल्यूट किया, बल्कि इसने हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी को ऐसा झटका दिया है, ऐसा नुकसान पहुंचाया है जिसे अभी वर्तमान में जितने लीडर्स हैं उनके पास न कैपेसिटी है न कैलिबर है कि इस बीमारी को खत्म कर सके।
जी सर, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो आज का दिन बिहार की राजनीति के लिए काफी अहम रहा। Prashant Kishor जो चुनावी रणनीतिकार से नेता बने, 2 अक्टूबर 2022 से बिहार में अपनी पदयात्रा शुरू की थी और आज के दिन यानी 2 अक्टूबर 2024 को उन्होंने पटना के वेटनरी कॉलेज मैदान से अपनी नई राजनीतिक पार्टी Jan Suraaj Party की शुरुआत कर दी है। अब बिहार में भी अगले साल चुनाव होने हैं, तो ऐसे में बिहार की राजनीति बड़ी दिलचस्प नजर आ रही है। इस पर आप अपनी राय कमेंट करके जरूर लिखिएगा। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।